दूद और मखाना दोनों सेहत के लिए बहुत फाइदे मंद होते हैं। आम तोर पर लोग इन दोनों का अलग-अलग सेवन करते हैं। लेकिन दूद में मखाना मिलाकर खाने से सेहत को दोगुना लाब मिल सकता है। मखाना में कैल्शियम, प्रोटीन, मैगनीशियम, आइरन, फैट और फॉसफोरस जैसे पोशक तत्व मौजूद होते हैं। वहीं, दूद में विटामिन A, विटामिन D, प्रोटीन और कैल्शियम जैसे पोशक तत्व पाए जाते हैं। अगर आप दूद में मखाना भिगो कर खाएंगे, तो इससे आपको इन दोनों के सभी पोशक तत्व एक साथ मिल जाएंगे। दूद में मखाना मिलाकर खाने से शरीर की कई समस्याएं दूर हो सकती हैं। यह कमजोरी दूर करने से लेकर बलड शुगर लेवल कंट्रोल करने तक में फाइदे मंद हो सकता है। तो आएए, इस लेक में विस्तार से जानते हैं कि दूद में मखाना मिलाकर खाने के क्या-क्या फाइदे होते हैं। अगर आपको कमजोरी और थकान महसूस होती है, तो गर्म दूद में मखाना मिलाकर खाने से आपको लाब हो सकता है। दरसल, दूद और मखाना, दोनों ही प्रोटीन और आइरन जैसे पोशक तत्वों से भरपूर होते हैं। ऐसे में, इन दोनों का एक साथ सेवन करने से शरीर को एनरजी मिलती है। नियमित रूप से इसका सेवन करने से शारीरिक कमजोरी दूर हो सकती है। दूद में मखाना भिगो कर खाने से हड्डियां मजबूत बनती हैं। दरसल, दूद और मखाना, दोनों में कैल्शियम भरपूर मातरा में होता है, जो हड्डियों को मजबूती प्रदान करता है। नियमित रूप से दूद में मखाना मिलाकर खाने से हड्डियों और जोडों के दर्द से राहत मिल सकती है। इससे अर्थराइटिस की समस्या में भी लाब हो सकता है। दूद में मखाना मिलाकर खाना डाइबिटीज रोगियों के लिए भी फाइदे मंद हो सकता है। दर असल मखाने में हाइपोगलाइसेमिक और एंटीक सीडेंस गुन पाए जाते हैं जो बलड शुगर को कंट्रोल करने में मदद कर सकते हैं। नियमित रूप से इसका सेवन करने से डाइबिटीज के जोखिम को कम करने में मदद मिल सकती है। हालां कि इसका सेवन करने से पहले आपको डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। दूद में मखाना मिलाकर सेवन करना हृदय स्वास्थे के लिए लाबकारी होता है। दर असल मखाने में मैगनीशियम, पोटेशियम और फ्लेविनोइज जैसे पोशक तत्व पाए जाते हैं ज दूद में मखाना मिलाकर खाना फाइदे मंद साबित हो सकता है। दरसल दूद में कई ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो अनिद्रा की समस्या को दूर करने में मदद करते हैं। रात में सोने से पहले गर्म दूद में मखाना मिलाकर खाने से तनाव कम होता है और नींद भी अ जून सकते हैं